साथियों, हम बचपन से सुनते आ रहे हैं कि मोर रिस्क मोर प्रॉफिट, लेकिन हम बहुत ज़्यादा रिस्क भी लेते हैं, पर जो प्रॉफिट में एप्रिसिएशन मिलना चाहिए, जो प्रॉफिट मिलना चाहिए, वो हमें नहीं मिल पाता है। क्यों? क्योंकि अब समय बदल रहा है। अब है कि smart risk and smart profit, smart तरीके से इन्वेस्टमेंट कीजिए और उसका जो रिटर्न है, उसका जो एप्रिसिएशन है, वो भी आपको स्मार्ट तरीके से ही मिलेगा। तो जैसे जैसे समय बदल रहा है, वैसे वैसे ही हमारा जो चीज़ें हैं वो भी बदलती हैं। तो अब मोर रिस्क मोर प्रॉफिट के साथ नहीं, अब स्मार्ट रिस्क और स्मार्ट प्रॉफिट के साथ आप इन्वेस्टमेंट कीजिए प्रॉपर्टी में। तो साथियों, स्वागत है आपका हमारे official YouTube channel Om Proptech private limited पर, और मैं हाजिर हूं सोनिया चौधरी। और क्या-क्या खबर है एक बार जान लेते हैं हम स्क्रीन पर देखकर। तो पहली खबर साथियों, यमुना एक्सप्रेसवे की लंबाई कम हो गई है और चौड़ाई बढ़ गई है। वो कैसे हुई है अभी हम न्यूज़ के माध्यम से हम आपको बताएंगे। दूसरी, वहीं द्वापर युग और संस्कृति की दिखेगी झलक। और तीसरी खबर भी बहुत अच्छी है, 3500 एकड़ में चार नए RESIDENTIAL SECTOR बनाने जा रही है yamuna authority। अब नए चार RESIDENTIAL SECTOR की प्लानिंग कर रही है। अभी जो RESIDENTIAL SECTOR है वो सेक्टर 22, सेक्टर 18, सेक्टर 20, सेक्टर 16 और सेक्टर 17 पर अब चार रेजिडेंशियल और बढ़ा रही है। वो कौन-कौन से RESIDENTIAL SECTOR होंगे वो भी हम जानेंगे वीडियो के माध्यम से। तो साथियों, जैसे हमने पहली न्यूज की बात करी कि यमुना एक्सप्रेसवे की लंबाई हुई कम और चौड़ाई बढ़ गई है। दरअसल हेरिटेज सिटी की संशोधित रिपोर्ट में सामने आई है ये बात कि एक्सप्रेसवे के दोनों ओर औद्योगिक से लेकर रेजिडेंशियल और कमर्शियल दोनों तरफ ही एक्टिविटी चल रही है। तो उसी की गतिविधियां उसमें होंगी हेरिटेज के सिटी के लेफ्ट साइड भी और राइट साइड भी। तो उसी की एक संशोधित रिपोर्ट निकली और उसी में ये बात सामने आई कि जो यमुना एक्सप्रेसवे की लेंथ है वो कम हो गई है और जो विड्थ है वो बढ़ गई है। वहीं जान लेते हैं कि यमुना एक्सप्रेसवे से वृंदावन श्री कृष्ण बांके बिहारी मंदिर अब मात्र सात मिनट से भी कम समय में हम पहुंच सकते हैं। दरअसल संशोधित डीपीआर में यमुना एक्सप्रेसवे की लंबाई कम करके 6.8 किलोमीटर कर दी गई है और जबकि चौड़ाई को बढ़ा दिया गया है। इस एक्सप्रेसवे के एक ओर तो औद्योगिक सेक्टर्स बन रहे हैं और एक तरफ आवासीय और जो सेमी कमर्शियल है, जो कमर्शियल है, उनकी एक्टिविटी चल रही है। वहीं यमुना प्राधिकरण ने Coldwell Bankers Richards Ellis South private limited से राया के पास हेरिटेज सिटी की डीपीआर तैयार कराई थी। जो हेरिटेज सिटी बनने जा रही है यमुना एक्सप्रेसवे के पास, उसकी एक डीपीआर तैयार कराई थी। दूसरी संशोधित डीपीआर करीब सात किलोमीटर लंबे एक्सप्रेसवे के दोनों ओर, ओर हेरिटेज सिटी विकसित की जानी थी। जो सात किलोमीटर लंबे एक्सप्रेसवे के पास में जो हेरिटेज सिटी होने वाली थी, उसकी भी डीपीआर तैयार करवाई थी, वो भी विकसित की जानी थी। व्रज तीर्थ विकास परिषद ने इसे पुराने वृंदावन के नजदीक बस, बसाने का एक सुझाव दिया था, एक सजेशन दिया था। इसके अलावा संशोधित रिपोर्ट में अब आबादी को एलिवेटेड पुल, लगभग साढ़े सात सौ मीटर का एक एलिवेटेड पुल बनाया जा रहा है जो सीधे बांके बिहारी मंदिर को जोड़ेगा। तो उसी की वजह से हम बहुत कम समय में बांके बिहारी के धाम पहुंच सकते हैं। वहीं दूसरी हमने बताया कि द्वापर द्वापर युग और संस्कृति की दिखेगी हमें झलक। वैसे तो लगातार यमुना प्राधिकरण ने एजुकेशन हो या रोजगार हो या इंडस्ट्रियल हो या रेजिडेंशियल हो, हर चीज़ को एक ही छत के नीचे दिया है। वहीं अब एक संस्कृति से भी जुड़ी यहाँ पर हमें झलक देखने को मिलेगी। तो कॉरिडोर के दोनों ओर जमीन पर म्यूजियम बनाया जाएगा। वहीं द्वापर काल के नंदगांव, बरसाना, गोकुल और रिवर फ्रंट आदि बहुत सारी चीज़ें विकसित की जाएंगी। कॉरिडोर से गुजरने के बाद श्रद्धालु पैदल और वाहनों के थ्रू भी उसे देख सकते हैं, उनके दर्शन कर सकते हैं। तो इसमें भीड़ भाड़ वाला जो माहौल रहेगा, जो ट्रैफिक होता था, वो भी कम हो जाएगा। तो साथियों, वैसे तो लगातार यमुना प्राधिकरण नई नई चीज़ों को ला रहा है और डेवलप भी कर रहा है। ऐसा नहीं है, बहुत सारे व्यूअर्स के क्वेश्चंस भी होते हैं कि ये चीज़ें हमें देखने को कब मिलेंगी। तो साथियों, जब इतना बड़ा शहर बन रहा है तो थोड़ा समय ज़रूर लग रहा है, पर देखने को सब कुछ मिलेगा। ये लगातार हम वीडियो के माध्यम से बताते आ रहे हैं। वहीं पैंतीस सौ एकड़ में नए चार RESIDENTIAL SECTOR बनेंगे। कौन-कौन से सेक्टर्स में बनने जा रहे हैं? ये सेक्टर थ्री, फोर और फाइव, जो ये तीन सेक्टर हैं इसमें प्रॉपर ही रेजिडेंशियल बनेगा। और जो सेक्टर बारह है ये मिक्स्ड, मिक्स्ड लैंड यूज के आधार पर होगा विकसित। जो तीन सेक्टर दिए हैं थ्री, फोर, फाइव, इसमें केवल रेजिडेंशियल होगा। और जो सेक्टर बारह है उसमें पचास फीसदी आप रेजिडेंशियल बनाएंगे और पचास फीसदी उसमें अलग तरीके की एक्टिविटी के लिए विकसित किया जाएगा। तो अब ये इसलिए निर्णय लिया है यमुना प्राधिकरण ने कि जिस तरीके से यहाँ पर रोजगार आएगा, जिस तरीके से लोग यहाँ पर रहने आएंगे और जिस तरीके से यहाँ पर आबादी बसेगी, उसको देखते हुए आगे चल के ज़्यादा जो सेक्टर्स की डिमांड होगी वो आवासीय सेक्टर यानी कि RESIDENTIAL SECTOR की ज़्यादा मांग होगी। तो उसी को देख के यमुना प्राधिकरण ने अपना ये प्लान किया है। बाकी अभी समय तो लगेगा साथियों, क्योंकि अभी जो डेवलपमेंट चल रहा है वो सेक्टर अठारह और सेक्टर बीस में, जब तक ये प्रॉपर तैयार नहीं हो जाते, लोग यहाँ पर रहने नहीं आ जाते, तब तक दूसरे सेक्टर डेवलप करने में थोड़ा सा समय लगेगा। बाकी साथियों, बहुत अच्छा समय है। हमने अभी सबसे शुरुआत में बताया कि स्मार्ट तरीके से इन्वेस्टमेंट करें और अच्छी जगह अपना पैसा लगाएं और सही समय पे, समय और समझ दोनों का एक साथ होना बहुत ज़रूरी है। बाकी आपकी कोई भी क्वेरी है प्रॉपर्टी से रिलेटेड, चाहे वो रेजिडेंशियल हो, इंडस्ट्रियल हो, कमर्शियल हो, एग्रीकल्चर लैंड हो या फार्मिंग लैंड, तो नीचे स्क्रीन पर हमारे नंबर मेंशन रहते हैं। बाकी हम आपके कमेंट्स पढ़ते हैं, उसके बिहाफ पर हमें बहुत अच्छा लगता है कि आपने अपना इतना कीमती समय दिया और हमारी वीडियो को देखा है यहाँ तक। तो आपका जो प्यार, आपका जो प्रेम, आपका जो स्नेह हम पर बना है, उसी से हम यहाँ तक अभी पहुँच पाए हैं और उसी के माध्यम से हम लगातार वीडियो के थ्रू आपको रोज की अपडेट देते रहते हैं। यहाँ तक वीडियो देखने के लिए आपका दिल से बहुत-बहुत धन्यवाद।